नमस्कार दोस्तों स्वागता आपका आपकी यूट्यूब चनल TechNews Prime में तो दोस्तों इस वीडियो में आप जानेंगी कि कैसे आप SBI इंटरनेट बैंकिंग के लिए रेजिस्टर कर सकते हैं वो भी घर बैठे ही इसके लिए आपको बैंक जाने की जरूत नहीं पड़ेगी तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आपको जाना होगा अपने ब्राउजर पे यहाँ आपको टाइप करना होगा Online SBI अब यहाँ पे आपको जो सबसे पहली वेबसाइट दिख रही है Online SBI इस पे क्लिक करेंगे अब इसमें आपको Personal Banking का ओप्शन दिखेगा जिसे हम इंटरनेट बैंकिंग कहते हैं लोग इन आप यहाँ पे नहीं कर पाओगे इसलिए यहाँ पे New User Registration पे आपको क्लिक करना होगा Then OK पे क्लिक करेंगे New User Registration आपको अल्रेडी मेंशन है Next पे क्लिक करेंगे अब सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना Account Number टाइप करना होगा Then CIF Number टाइप करेंगे Branch Code, Country Name और अपना Registered Mobile Number यहाँ पे टाइप करेंगे इसके बाद Facility Required में आपको Full Transactions Right को सलेक्ट करना होगा फिर आपको दिएगे Capture Code को टाइप करके I Agri को सलेक्ट करना होगा Then Submit पे क्लिक करेंगे Then आपके नमबर पे एक OTP आएगा वो OTP यहाँ टाइप करके Confirm पे क्लिक करेंगे अब यहाँ पे आप दो तरीके से Register कर सकते हैं पहला आपके पास ATM होना जरूरी होता है और दूसरे में आपको Bank Branch आके करवाना होगा हमारे पास ATM है तो हम First Option चूज़ करेंगे Then Submit पे क्लिक करेंगे अब यहाँ पे आपको जो भी ATM कार्ड एक्टिव है उसको Select करेंगे और Confirm पे क्लिक करेंगे अब यहाँ पे आपको अपने ATM कार्ड की Details फिल करनी होंगी Then Proceed पे क्लिक करना होगा अब इस पेज में सबसे पहले आपको अपना Username बनाना होगा यूजरनेम भी यहाँ पे Case Sensitive है इसका मतलब यह है माल लिजे अगर आपका नाम Mohit है आपने यूजरनेम बनाया Mohit1993 अब अगर आपने Mohit में M Capital लिख दिया है तो Login करते टाइम भी आपको Capital M लिखना होगा आपका Username Available है या नहीं आप Check Username Availability पे क्लिक करके चेक कर सकते हैं अगर Available होगा तो Username Available शो हो जाएगा Then Terms and Conditions को Right-Tick करेंगे उसके बाद आप अपना नया Login Password यहाँ टाइप करेंगे Then Same Password फिर से यहाँ टाइप करेंगे उसके बाद Submit पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे हम Internet Banking में Successfully Registered हो चुके हैं अब हम इसे Close करेंगे और फिर से Internet Banking के Login Page पे जाएगे हमने Login Password तो यहाँ पे बना लिया है लेकिन हमें Profile Password भी बनाना ज़रूरी होता है क्योंकि Login Password सिर्फ Login के काम आता है और Profile Password अगर हम Profile में कोई Changes करते हैं तो उसको Fulfill करने के लिए हमें Profile Password चाहिए होता है तो Profile Password बनाने के लिए हमें सबसे पहले यहाँ पे Login पे क्लिक करना होगा इसके बाद Continue to Login पे क्लिक करेंगे Login करने के लिए आपको यहाँ पे अपना Username, Password और Capture को टाइप करना होगा सबसे Important बात मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा अगर आपका Password या Username यहाँ पे गलत बता रहा है तो आपको यहाँ पे क्या करना होगा आपको अपने Browser की Catcher History को Delete करना होगा Catcher History डिलीट करने के बाद आप पेज को Refresh करके फिर से Login करेंगे तो आपका Login हो जाएगा अब यहाँ पे आपको अपना Profile Password बनाना होगा देन जो Profile Password आपने यहाँ बनाया है वो सेम Profile Password आपको नीचे टाइप करना होगा देन आपको यहाँ पे एक Hint Question चूज करना होगा और उसका जवाब नीचे आपको लिखना होगा यह Security Reasons के लिए आपसे पूछा जाता है ताकि अगर आप Password भूल जाएं तो यह Hint Question टाइप करके आप Login कर सकते हैं जो Question आप चूज करेंगे उसका जवाब आपको Hint Answer में देना होगा DOB आपके यहाँ पे अल्लेडी मैंशन होगी उसके बाद आपको अपना Place of Birth यहाँ पे टाइप करना होगा Then Submit पे क्लिक करना होगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा Profile Password successfully set हो चुका है दोस्तो Profile Password हमें सिर्फ तभी काम आता है जब हमें कोई Profile में Changes करने होते हैं यहाँ पे अगर आप Account Somebody पे क्लिक करते हैं तो आप अपना Account Number, Branch Name, Available Balance और Last 10 Transactions देख पाएंगे Account Statement पे क्लिक करके आप Month या Year के हिसाब से अपने Bank Statement PDF Form में डाउनलोड कर सकते हैं Payments और Transfer के थुरू आप Money Transfer easily कर पाएंगे Bill Payments के थुरू आप किसी भी प्रकार का Bill easily भर पाएंगे तो दोस्तो यह था तरीका जिसके थुरू आप SBI Internet Banking में easily register कर पाते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेर करें और कमेंट्स करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल एकन दबाएं ताकि आगे आने वाले नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले